कायट में लोकेश गर्ण ने कहा है कि उनके मुबाईल पार एक शक्स ने फोन कर धिरेंद्र शास्त्री को जान से मानने की धमकी दी है लोकेश का कहना है कि फोन करने वाले ने बाद में अपना नाम अमर सिंग बताया चतरपुर की वमीठा पुलिस ने इस मामले में धारा 506 और 507 के तहट FIR दर्च कर ली है तो ये बड़ी खबर धिरेंद्र शास्त्री को लेका जान से मानने की धमकी मिली है बागेश्वर धाम के बाबा धिरेंद्र शास्त्री को ऐसा उनके रिष्टेदार ने आरोप लगाया है और जो FIR दर्च की गई है उसकी कॉपी भी हम आपको दिखा रहे है और FIR में क्या लिखा है वो भी जान लीजे रात करीब नौ बचकर 15 मिनिट पर मेरे मुबाइल नंबर उन्होंने अपना लोकेश गर्ग में अपना मुबाइल नंबर इसमें दिया है FIR में उस पर फोन आया मैंने फोन उठाया तो दूसरी तरफ से कोई अज्यात व्यक्ति बोला कि धिरेंद्र से बात कराओ तो मैंने बोला कि कौन धिरेंद्र तो उसने बोला बागेश्वर वाले धिरेंद्र शास्त्री से तो मैंने कहा कि हमारी पहुंच नहीं है बात कराने की दूसरी तरफ वाला व्यक्ति फिर उसके बाद आगे बोलता है कि उनकी तेर्वी की तयारी कर लेना मैंने बोला क्यू शास्त्री मेरे चचेरे भाई हैं उनके संबंध में मैं ये मुबाइल नंबर इसके तहत जो मेरे को बाचीत मेरे से की गई उसकी जानकारी दे रहा हूं अज्यात व्यक्ति ने अनर्गल बाचीत की है अतहां अनरोध है कि वैधानिक कारवाई करने का कश्ट करें अब हम आपको बाबा वी रेंद शास्त्री से जुड़े हुए तीन ऐसी वीडियो दिखाने जा रहे हैं जो कि आपको जाना बहुत ही ज़्यादा जरूरी हैं आपको बता दे कि पहनी वीडियो में आप देख रहे हैं कि बाबा धी रेंद शास्त्री कुछ बोलते हुए साथ आपके लिए भी जानना जरूरी है जहां पर बाबा धी रेंद क्रश्न शास्त्री दूसरी वीडियो में क्या बोर रहे हैं वो है एक धमकी के वीडियो है जिस दिन बाबा को धमकी दी गई है वो उस दिन की वीडियो है जिस दिन की आप देख रहे हैं और इस वीडियो क में जो F-I-R लिखाए गई है उसकी फोटो आप देख सकते हैं कि बाबा को F-I-R के बारे में जो भी आपको जानकारियां है वो सब भी जा रही है आप देख सकते हैं कि इसमें सीधा-सीधा F-I-R में सब कुछ लिखा है कि बाबा को किस प्रकार से धंकिया भी जा रही है और रिष्टेदार की थी और जैसे ही यह उनको भनक लगती है कि जो मेरे खिलाफ यानि धिरेंद प्रिश्ण शास्त्री के खिलाफ जो भी अरि दर्ज कराई गई है वो सब कुछ तुरंत के तुरंत करावाई गई है और यह मंध्य प्रदेश में आरि दर्ज करवा दी जा चुक और इसके बाद जो भी एक्षिन लेना था वो सब तुरंद की तुरंद ये गए है दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही मिलते ही अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद